एक महिला अपनी बेटी की शादी के लिए आठ रिश्तेदारों से पैसे मांगती है। सभी रिश्तेदार उसे यह भरोसा दिलाते हैं कि कोई बात नहीं, तुम शादी फिक्स कर लो, हम पैसे दे देंगे, दुख मत हो। महिला सोचती है कि अगर आठ में से दो तीन लोग भी मदद करेंगे तो मेरी बेटी की शादी आराम से हो जाएगी। इसी सोच के साथ वह अपनी बेटी की शादी फिक्स कर देती है। अब शादी होने को सिर्फ साठ दिन बचे थे और जब वह रिश्तेदारों से पैसे मांगती है तब सबने इस बेचारी महिला को पैसे देने से इनकार कर दिया। सब अपने अपने हाथ खड़े कर दिए थे। केवल एक व्यक्ति ने थोड़ी सी रकम दी, जो वो भी बहुत कम थी और किसी काम की नहीं थी। शादी को मात्र पांच दिन ही बचे थे। माँ बेटी काफी परेशान हो गए। उन्होंने हर जगह कोशिश की, लेकिन कहीं से पैसों का इंतजाम नहीं हो पाया। तभी वह लड़की जिसकी शादी होने वाली थी, वो पैसों के लिए एक ऐसा कदम उठाती है जिसे देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। हालांकि लड़की की इस खौफनाक कदम की वजह से लड़के के परिवार वाले शादी से इनकार कर दिए थे। अब जो लड़की के परिवार वाले के साथ हुआ हुआ, जिसे देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। उससे पहले फिर से दिल को दहला देने वाली और मन को झकझोर देने वाली एक सच्ची घटना लेकर आज मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूं। और साथ ही अगर आपको हमारी मेहनत पसंद आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस भी कर लीजिए, क्योंकि यह आपके लिए कुछ सेकंडों का काम है, लेकिन इससे हमारी काफ़ी बड़ी मदद मिलती है। और साथ में ये भी बताएं कि आपको ये सच्ची कहानी कैसी लगी। ये सच्ची कहानी है Madhya pradesh के बालाघाट ज़िले की एक महिला कमला देवी की, जो अपनी बेटी अर्पिता के साथ अकेले रह रहती थी। अर्पिता धीरे धीरे बड़ी हो गई, वो बीस साल की हो गई थी। कमला देवी ने सोचा कि अब उसकी शादी कर देनी चाहिए। पैसों की कमी के कारण उन्होंने रिश्तेदारों से मदद मांगी तो रिश्तेदारों ने भी वादा किया कि वे शादी के खर्च में मदद करेंगे। इसी भरोसे पर कमला देवी ने अर्पिता का रिश्ता एक लड़के रोहन से तय कर दिया। दोनों ने एक दूसरे को पहली नज़र में पसंद कर लिया और शादी की तारीख भी पक्की हो गई। इसके बाद रोहन ने अर्पिता को एक फ़ोन भी खरीद कर दे दिया। दोनों घंटों बातें करने लगे और एक दूसरे को समझने लगे। सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन जब शादी में पच्चीस से तीस दिन बचे थे तब कमला देवी ने रिश्तेदारों से पैसों की बात की। तभी रिश्तेदार अपनी अपनी परेशानियों को बहाना बनाने लगे। सबने मना कर दिया पैसे देने से और कहा कि उनके पास पैसे नहीं है। एक रिश्तेदार ने थोड़ी मोड़ी सी रकम दी भी, पर वह भी शादी के भारी खर्च के सामने कुछ भी नहीं था। शादी का कुल खर्च करीब तीन लाख था और उनके पास कुछ भी नहीं बचा था। माँ बेटी हर संभव प्रयास कर रही थी, लेकिन पैसे का इंतजाम कहीं से नहीं हो पाया।
धीरे धीरे शादी का दिन नज़दीक आ रहा था, मगर घर में कोई तैयारी माहौल नहीं दिख रही थी। पड़ोसी भी हैरान होकर पूछने लगे कि अरे भाई, शादी होने को बस पाँच दिन ही बचा है, पर शादी की कोई तैयारी नहीं हो रही है। और दूसरी ओर रोहन, जो अर्पिता से घंटों बातें करता था, उसे अपनी शादी की तैयारियों के बारे में बड़े शौक से बताता था। वह बोलता था कि शादी होने के बाद हम खूब मज़े करेंगे, कभी हम यहाँ जाएंगे, वहाँ जाएंगे, शॉपिंग करेंगे, घर में तुम्हारे लिए कपड़े, गहने और एक खास सरप्राइज भी लिया है, सब कुछ तैयार है। तुम लोग क्या खरीद रहे हो, कैसी तैयारी कर रहे हो? अर्पिता चुपचाप सुनती रही और बस इतना कहती थी कि सब कुछ मेरी माँ देख रही हैं। घर में भी शादी की तैयारियां चल रही हैं, लेकिन मन ही मन वह खुद को ठगा सा महसूस करती रही। आखिर रोहन को क्या बताती कि उनके घर में तो पैसों का इंतजाम ही नहीं हो पा रहा है। धीरे धीरे अर्पिता और उसकी माँ कमला देवी का दुख बढ़ता जा रहा था। उन्होंने हर जगह कोशिश की हाथ पांव मारने की, लेकिन पैसों का कोई इंतजाम नहीं हुआ। एक दिन अर्पिता बहुत उदास थी, तभी रोहन का फोन आया। उसकी बुझी बुझी आवाज सुनकर रोहन ने पूछा, क्या बात है, इतनी उदास क्यों हो? हमारी शादी में अब बस पांच दिन बचे हैं, जल्दी ही हम दोनों हमेशा के लिए साथ हो जाएंगे, तो क्यों इतने दुखी होकर बात कर रही हो? अर्पिता ने भारी मन से जवाब दिया, ये पांच दिन भी बहुत होते हैं, अब देखो आगे क्या होता है। रोहन ने उसे दिलासा देते हुए कहा, क्या होगा आगे, अब हमें कोई जुदा नहीं कर सकता। मैं तुम्हारे बिना कैसे रहा हूं, ये तुम्हें क्या बताऊं। अर्पिता ने बस इतना कहा, इतने एक्साइटेड मत हो, जब मिलेंगे तब देखा जाएगा। वह कुछ कहने की कोशिश करती, लेकिन शब्द उसके दिल में ही कहीं घुट जाते थे। उसके मन में तूफान मचा हुआ था कि क्या करें, कैसे करें। अब शादी में बस चार दिन बचे थे। कमला देवी के पास कोई उपाय नहीं था। उनके पति का देहांत पहले ही हो चुका था और उनके कमरे में दीवार पर लगी उनकी तस्वीर को देखकर कमला देवी का सब्र टूट गया। वह उस तस्वीर के सामने बैठकर फूट फूट कर रोने लगी। उनकी आवाज में दर्द और लाचारी साफ झलक रही थी। आप क्यों हमें इस हालत में छोड़कर चले गए? आज आपकी इज्जत दांव पर लगी है, हमारी इज्जत जाने वाली है। काश आप हमें इस बेसहारा हालत में ना छोड़ते, मुझे भी अपने साथ ले गए होते। कमला देवी अपने पति की तस्वीर को देख देख कर सर पटकने लगी। अर्पिता ने अपनी मां की यह हालत देखी तो उसका दिल बैठने लगा। वह सोचने लगी, अगर आज मैं नहीं होती तो मां को यह दिन ना देखना पड़ता। मेरी वजह से मां इतनी परेशान है, पिताजी तो रहे नहीं, अगर मां को भी कुछ हो गया तो मैं क्या करूंगी। अर्पिता अपनी मां के पास आई और उन्हें दिलासा देते हुए बोली, मां आप परेशान मत होइए, क्यों इतना दुखी हो रही हैं? अगर हालात ऐसे ही हैं तो फोन करके शादी से मना कर दो। कमला देवी ने उसकी बात सुनते हुए उदासी से कहा, बेटा शादी में अब बस चार दिन बचे हैं, इतने नज़दीक कर कैसे मना करूं? और अगर एक बार मना कर दिया तो शायद तुम्हारी शादी कभी ना हो पाएगी।
अर्पिता ने उसे सांत्वना देते हुए कहा, कोई बात नहीं माँ, अगर ऐसा है तो मैं आपके साथ ही रहूंगी। मेरी शादी ना भी हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता। मगर कमला देवी की चिंता इतनी बढ़ गई थी कि उनकी तबीयत बिगड़ने लगी थी। उन्हें देखकर ऐसा लग रहा था कि मानो उनके दिल में किसी ने जख्म दे दिया हो और वह उल्टी सीधी बातें बड़बड़ाने लगी थी। हालत इतनी खराब हो गई कि ऐसा लगने लगा था कि जैसे अब कुछ होनी होने वाली है। अर्पिता की हालत अब इतनी गंभीर हो चुकी थी कि उसे किसी भी हाल में एक रास्ता चाहिए था। उसकी मां कमला देवी की हालत बिगड़ती जा रही थी और शादी में अब केवल चार दिन ही बचे थे। इसी बीच अर्पिता के मन में एक उपाय आता है। उसे याद आता है कि कुछ महीने पहले उसने एक नौकरी की थी, जहां उसकी मुलाकात प्रदीप नाम के एक सहकर्मी से हुई थी। प्रदीप उसे पसंद करता था, पर दोनों ने हमेशा अपनी दोस्ती की हदें बनाए रखी थी। अब अर्पिता उस पर भरोसा करके सोच रही थी कि शायद वही उसकी मदद कर सके। अर्पिता प्रदीप को कॉल करती है। प्रदीप बड़े उत्साह से फोन उठाता है। अर्पिता, क्या हाल है? तुम्हारी शादी होने वाली है, फिर भी मुझे कॉल कर रही हो, बताओ कैसे याद किया? अर्पिता उसकी आवाज में मस्ती सुनकर थोड़ा मुस्कुराती है, लेकिन फिर गंभीर होकर कहती है कि प्रदीप, मुझे तुम्हारी मदद चाहिए और यह मजाक नहीं है। मेरी हालत वाकई में बहुत खराब है। प्रदीप एकदम से गंभीर हो जाता है। अरे बोलो ना, तुम्हारे लिए तो जान भी दे दूंगा, पर तुम पैसों के बारे में मत बोलना। मैं खुद तंगी में हूं, दस से बारह हजार ही कमाता हूं और उसमें से खर्च निकल जाता है। बस पैसे छोड़कर तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूं। अर्पिता उसके शब्दों पर रुक जाती है। प्रदीप ने पहले ही पैसों की बात टाल दी थी, लेकिन अर्पिता ने उससे पैसों की मदद मांगने का सोचा भी नहीं था। वह थोड़ा ठहर कर बोलती है, पैसे के लिए फोन नहीं किया है प्रदीप, तुमसे कुछ और कहना है। प्रदीप उसे और ध्यान से सुनता है, तो बताओ ना क्या करना है। अर्पिता एक गहरी सांस लेकर अपनी बात रखती है। प्रदीप, तुम्हें रोहन से मेरी तरफ से एक झूठ बोलना है। प्रदीप आश्चर्य से पूछता है, क्या झूठ? अर्पिता कहती है, तुम रोहन को फोन करके कह दो कि मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड हूं और हमारा रिश्ता है। प्रदीप यह सुनकर चौंक जाता है। अर्पिता होश में हो, ऐसा क्यों? अर्पिता उसे बताती है कि शादी के लिए उनके पास पैसे नहीं है और अगर रोहन के परिवार वालों को यह बात पता चली तो वे शादी से इनकार कर देंगे। इससे उनकी परेशानी खत्म हो जाएगी और उनकी इज्जत बच जाएगी। प्रदीप सोच में पड़ जाता है और फिर बोलता है, लेकिन आजकल यह बातें लोग ज्यादा गंभीरता से नहीं लेते। हो सकता है कि वे लोग फिर भी शादी के लिए तैयार रहे, तब क्या करोगी? अर्पिता ठहर कर कहती है, तब तुम उसे यह बोल देना कि मैं तुम्हारे बच्चे की मां बनने वाली थी। प्रदीप यह सुनकर एकदम हैरान रह जाता है। उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। वह भावुक होकर कहता है, अर्पिता, यह क्या कह रही हो? यह बहुत बड़ा झूठ है और इससे तुम्हारी बदनामी होगी। अर्पिता रोते हुए कहती है, प्रदीप, मेरे पास कोई और रास्ता नहीं है। मेरी मां की हालत खराब है और अगर शादी टूटने का यही एक तरीका है तो मुझे इसके लिए कोई अफसोस नहीं है।
मैं अपनी माँ की इज्जत बचाने के लिए कुछ भी करने को तैयार हूं। प्रदीप उसे समझने की कोशिश करता है, लेकिन उसकी मजबूरी को देख कहता है, ठीक है, मैं तुम्हारे लिए यह करूंगा। मुझे रोहन का और उसके पिता का नंबर दे दो, मैं उनसे बात करूंगा। अर्पिता रोते हुए रोहन का नंबर भेज देती है और फोन काट देती है। अब वह सोचती है कि आगे क्या होगा और क्या यह कदम वाकई उनकी मुश्किलें दूर करेगा या फिर और भी बढ़ा देगा। रात के ठीक ग्यारह बजे का समय था। रोहन गहरी नींद में सो रहा था, तभी अचानक उसका फोन बज उठा। उसने अनमने मन से फोन उठाया और बोला, हाँ कौन है? दूसरी तरफ से एक आवाज आई, भाई मैं प्रदीप बोल रहा हूं। रोहन को नाम सुनकर कुछ अजीब लगा। फिर प्रदीप ने सीधे बात शुरू की, जिस लड़की से तू शादी करने जा रहा है वो मेरी गर्लफ्रेंड है। हम दोनों एक दूसरे से सच्चा प्यार करते हैं। इतना सुनते ही रोहन एकदम सन्न रह गया, जैसे किसी ने उस पर बम फोड़ दिया हो। थोड़ी देर की खामोशी के बाद रोहन की आवाज बदल गई। गुस्से में उसने कहा, क्या बकवास कर रहा है तू? अगर वह तेरी गर्लफ्रेंड थी तो अब वह बात खत्म हो गई है। अब वह मेरी पत्नी बनने वाली है और मैं तुझसे कह रहा हूं, हमारे बीच से हट जा, नहीं तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। प्रदीप को रोहन से ऐसे जवाब की बिल्कुल उम्मीद नहीं थी। उसकी बात सुनकर उसके दिल की धड़कनें तेज हो गईं। फिर भी उसने खुद को संभाला और बोला, भाई देख, मैं सच कह रहा हूं, अगर तू हमें अलग करने की कोशिश करेगा तो यह तेरे लिए सही नहीं होगा। मैं उसे सच्चा प्यार करता हूं। सुनते ही उसकी बातों से और भड़क गया। उसने गुस्से से कहा, सुन, अगर तू उससे इतना ही प्यार करता था तो उसने तेरा जिक्र तक क्यों नहीं किया? एक मिनट भी नहीं लगा उसे मुझसे शादी के लिए हाँ कहने में। हम दोनों घंटों बातें करते हैं और वह मुझसे बेहद खुश है, और तू ये झूठी कहानी लेकर आ गया है। प्रदीप ने एक और कोशिश की और गहरी आवाज में बोला, भाई मैं झूठ नहीं बोल रहा हूं। हमारे बीच में ऐसा रिश्ता था कि वह मेरे बच्चे की मां बनने वाली थी। मैं उसे सच में दिल से चाहता हूं और उसके बिना जी भी नहीं सकता। अब तो रोहन पूरी तरह भड़क गया। उसने तंज कसते हुए कहा, अगर उसने तुझसे इतना ही प्यार किया था तो उसने कभी तेरा नाम क्यों नहीं लिया? तेरी औकात ही क्या है? उसके सामने ना उसकी जुबान पर तेरा नाम था, ना उसके दिल में तेरे लिए कोई दर्द। और अगर वह तुझे इतनी आसानी से भूल गई तो यह साबित करता है कि उसके लिए तू कभी खास था ही नहीं। तो सुन, ये सब बहानेबाजी मेरे सामने मत कर। प्रदीप की कोशिशें एक के बाद एक बेकार होती जा रही थीं। उसकी आंखों में आंसू थे, पर उसने हार नहीं मानी। उसने आखिरी कोशिश करते हुए कहा, भाई प्लीज देख, मैं उसके बिना नहीं रह सकता। क्यों दो लोगों की जिंदगियों में जहर घोल रहा है? मैं सच में उससे बहुत प्यार करता हूं। रोहन ने उसकी दलीलें सुनकर कड़वी हंसी हंसते हुए कहा, अब तू जीकर करेगा भी क्या? उसने तुझे छोड़ दिया है, तेरी कोई अहमियत नहीं है, तो जा, कहीं भी जाकर अपना सिर फोड़ ले। तेरे जीने का अब कोई फायदा नहीं। और हाँ, अगर शादी में दिखाई दिया तो सोच ले तेरा क्या अंजाम होगा। प्रदीप अब अंदर से पूरी तरह टूट चुका था। उसने अपनी पूरी कोशिश की थी, पर सब कुछ नाकाम रहा।
रोहन की हर बात उसे अंदर तक तोड़ रही थी। उसने फोन को धीरे धीरे काट दिया, लेकिन उसके मन में अब एक गहरा दर्द और गुस्सा था। प्रदीप ने गहरी सांस ली और खुद को संभालते हुए कहा, भाई मैं सच में अर्पिता से प्यार करता हूं और मैं उससे शादी करना चाहता हूं। लेकिन रोहन ने उसकी एक ना सुनी और जवाब दिया, जो भी हो, मैं सिर्फ उसी से शादी करूंगा, मुझे किसी की नहीं सुननी है। इतना कहकर रोहन ने फोन काट दिया। अब प्रदीप सोच में पड़ गया, ये लड़का तो समझने को ही तैयार नहीं है, अब क्या करूं? फिर उसे ख्याल आया कि रोहन के पिताजी से बात करनी चाहिए, लेकिन उससे पहले उसने अर्पिता को सब कुछ बताने का फैसला किया। उसने अर्पिता को फोन किया और पूरी कहानी सुनाई कि कैसे रोहन ने उसकी बातों पर पर कोई ध्यान नहीं दिया। अर्पिता की सांसें भारी हो गईं। उसने कहा, प्रदीप, मुझसे यह सब सहा नहीं जाता। रोहन सच में एक अच्छा इंसान है, पर मेरी माँ की हालत देखो। मैं अपने दिल और अपनी माँ के बीच फंसी हूँ। मुझे बताओ, मैं किसे चुनूं? प्लीज़ किसी तरह से उसके पिताजी से बात कर लो। प्रदीप ने हिम्मत जुटाई और रोहन के पिताजी का नंबर डायल किया। फोन उठते ही उसने कहा, अंकल जी मुझे माफ़ करिएगा, लेकिन मैं एक गंभीर बात बताने के लिए फ़ोन कर रहा हूँ। आपके बेटे को इश्क का ऐसा भूत सवार है कि उसे सच्चाई नजर ही नहीं आ रही। अर्पिता और मेरा एक गहरा रिश्ता रहा है। एक ऐसे अतीत के साथ उसे अपनी बहू बनाकर घर में रखना, सोचिए क्या सही है। प्रदीप की बातें सुनते ही रोहन के पिताजी के होश उड़ गए। उन्होंने एक शब्द नहीं कहा, लेकिन उनके चेहरे पर गुस्से की लकीरें साफ दिख रही थीं। उन्होंने फोन काट दिया और पूरी रात सोचते रहे। अगले दिन सुबह होते ही यह बात आग की तरह फैल गई। रिश्तेदारों और पड़ोसियों तक बात पहुंच गई। परिवार में खलबली मच गई, खासकर औरतों में। वे कहने लगी, अरे ऐसे कैसे किसी अनजान अतीत वाली लड़की को घर में लाकर बहू बना सकते हैं? अच्छा हुआ कि वह लड़का सच सामने लाया। रोहन के पिताजी से रहा नहीं गया। उन्होंने अर्पिता की मां कमला देवी को फोन किया और कड़क आवाज में बोले, देखिए, अब यह शादी नहीं हो सकती। आपकी बेटी का ऐसा अतीत था तो आपने हमें पहले क्यों नहीं बताया? आपने हमसे धोखा किया है। कमला देवी यह सुनकर चौंक गई। उन्होंने कहा, ऐसा कुछ भी नहीं है, आप गलत समझ रहे हैं। लेकिन रोहन के पिताजी ने अपनी बात पर जोर दिया और बोला कि हमारे पास सबूत है। मेरे बेटे को फोन और साफ साफ बताया गया। अब हम यह रिश्ता नहीं जोड़ सकते। शुक्र है सही समय पर हमें सच्चाई का पता चल गया। अर्पिता की मां गहरी चिंता में डूबी हुई थी। उन्होंने आखिरकार अपनी बेटी से सीधे सीधे पूछा, बेटा ये सब क्या हो रहा है? प्रदीप का तुमसे क्या रिश्ता है? अर्पिता ने जवाब दिया, माँ सच में ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं और प्रदीप सिर्फ दोस्त हैं। हमने बस साथ काम किया है और उसने जो बातें कही हैं उनमें कोई सच्चाई नहीं है। शायद वह सिर्फ मुझे परेशानी में डालने के लिए कर रहा है। हम वैसे भी इस शादी को लेकर परेशान थे और अगर ये लोग बारात नहीं लाते तो कम से कम हमारी बेइज्जती नहीं होती। छोड़ो ना, टेंशन मत लो। लेकिन अर्पिता की मां की आंखों में आंसू आ गए।
इस हालात में वह कर भी क्या सकती थी। वे जानती थीं कि कुछ लोग उनकी बेटी पर झूठे इल्ज़ाम लगा रहे थे, लेकिन समाज में यह बात फैल चुकी थी। वे आस पड़ोस के लोगों के सामने सफाई देने की कोशिश करती रही कि उनकी बेटी निर्दोष है, पर लोग मानने को तैयार नहीं थे। उधर रिश्तेदार जो पहले ही मदद नहीं कर रहे थे, अब बातें बनाने लगे। कहने लगे, देखा हम तो पहले ही समझ गए थे, इस माँ बेटी का चाल चलन सही नहीं है, इसीलिए हमने पैसे नहीं दिए। अगर देते तो हमारा पैसा फंस जाता, इनका तो काम ही यही है। इधर अर्पिता और उसकी माँ ने खुद को संभालने की कोशिश की, लेकिन उधर रोहन बेचैन था। वह सोच रहा था कि प्रदीप को जरूर सबक सिखाना चाहिए। उसने पुलिस के पास जाकर शिकायत की, सर इस लड़के ने मुझे कॉल किया था और ऐसे ऐसे झूठे आरोप लगाए जिसके कारण मेरी शादी टूट गई। अब मेरी आपसे गुजारिश है कि मुझे इंसाफ दिलाए तो कम से कम इस लड़के को अर्पिता से शादी करनी चाहिए, ताकि वह फिर किसी और के साथ ऐसा ना कर सके। पुलिस ने इस मामले को गंभीरता से लिया और प्रदीप को खोज निकाला। उन्होंने उसे हिरासत में लिया और सख्ती से पूछताछ की। कुछ समय बाद प्रदीप टूट गया और सच उगल दिया, सर यह सब मैंने अर्पिता के कहने पर किया था, उसने ही मुझे ऐसा करने को कहा था। पुलिस ने तुरंत रिकॉर्ड की गई कॉल को सबके सामने पेश किया। जब वह कॉल रिकॉर्डिंग सबके सामने चलाई गई तो उसमें अर्पिता की आवाज़ साफ साफ सुनाई दी, जो प्रदीप को निर्देश दे रही थी। वहां मौजूद सभी लोग, रोहन, पुलिस, रोहन के पिताजी और कुछ रिश्तेदार सन्न रह गए। पुलिस भी यह मामला सुनकर दंग रह जाती है और कहती है, ऐसा केस हमारी जिंदगी में पहले कभी नहीं देखा। इस लड़की ने अपनी मां की इज्जत बचा जाने के लिए खुद की इज्जत को दांव पर लगा दिया। इससे महान लड़की शायद ही कोई होगी। आप लोगों को समझना चाहिए, अगर ऐसी नेक और दिलदार लड़की है तो आप खुद ही अपने खर्चे से शादी कर लीजिए, इससे अच्छा जीवन साथी नहीं मिलेगा। रोहन के पिताजी की आंखों में आंसू आ जाते हैं। रोहन भी भावुक हो जाता है। फिर अगले दिन रोहन के माता पिता और कुछ रिश्तेदार अर्पिता के घर पहुंचते हैं। अर्पिता की माँ से मिलकर कहते हैं, बहन जी अगर आप पहले ही अपनी परेशानी हमसे साझा कर देती तो हम खुशी खुशी शादी का सारा खर्च उठा लेते, लेकिन आपने बताया ही नहीं। अर्पिता की माँ दुखी स्वर में कहती हैं, हमारी मजबूरी थी, हमें नहीं पता था कि अर्पिता ने यह सब किया है। इसके बाद अर्पिता को बुलाकर उसके पिताजी उसके सिर पर हाथ रखकर भावुक हो उठते हैं। वह कहते हैं, बेटा तुमने जो किया उसने यह साबित कर दिया कि तुम कितनी महान हो। हमारे घर की बहू बनकर हमें तुम पर गर्व है। अर्पिता उनके सीने से लगकर रो पड़ती है। इसके बाद शादी उसी दिन तय होती है और बिना किसी रुकावट के खुशी खुशी संपन्न होती है।
शादी के दिन रोहन प्रदीप से मिलता है और कहता है, भाई दोस्त हो तो तेरे जैसा इतनी बड़ी कुर्बानी देकर तूने दोस्ती का फर्ज निभाया है। प्रदीप मुस्कुराते हुए कहता है, और पति हो तो तेरे जैसा, जिसने मेरी सारी बातें सुनी और फिर भी शादी करने को तैयार रहा। दोस्तों, रोहन और अर्पिता की शादी 2021 में हुई थी और आज दोनों एक खुशहाल जिंदगी जी रहे हैं। तो दोस्तों, इस घटना को सुनाने का उद्देश्य किसी का दिल दुखाना नहीं है, किसी को परेशान करना नहीं, बल्कि आपको जागरूक करना है और आपको सचेत करना है। दोस्तों, इस पूरी घटना के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर हमारी मेहनत पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करते हुए शेयर भी करें। अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।